आज मैं बताने जा रही हूँ कि भिंडी के सीड्स आप कंटेनर में कैसे ग्रो कर सकते हैं। ये मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये भिंडी के बीज हैं। ये भिंडी के सीड्स जो हैं, ये रेनी सीज़न की भिंडी के सीड्स हैं। ये मैं रेनी सीज़न की भिंडी जो है वो लगाने जा रही हूँ। और इन भिंडी के बीजों को कैसे लगाना है और कन्टेनर जो है वो कितना बड़ा होना चाहिए, कितना गहरा होना चाहिए, आज मैं पूरी जानकारी इसी वीडियो में दूँगी। और बीज लगाने के बाद कितने दिनों में भिंडी तोड़ने को मिलेगी, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो Like,Share, कमेंट भी कर देना। नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh डोगरा स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ऑर्गेनिक टेरेस गार्डनिंग में। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं आने वाली जो भी नई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप देख सकें। अभी बरसात शुरू होने वाली है तो अभी आप भिंडी के बीज लगा सकते हैं। जून जून और जुलाई के बीच बीच भिंडी के बीज जो है वो आप लगा सकते हैं। भिंडी के बीज जब भी लें, अच्छी क्वालिटी के बीज लें। आप लोकल शॉप से भी ले सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। बीज को आप ऐसे भी लगा सकते हैं और ये अंकुर करके भी एक दिन आप जैसे पानी में भिगा के रख दें तो दूसरे दिन इसको पानी में से निकाल के बांध के रखें पोटली, तो इसके अंकुर जो है वो निकल आएंगे। तो उसके बाद भी आप लगा सकते हैं। आजकल तो गर्मी है तो ऐसे भी लगाएंगे तो बड़ी जल्दी इसके जो अंकुर हैं वो निकल आएंगे, बड़ी जल्दी ये ग्रो हो जाएगी। सर्दियों में थोड़ा अंकुर निकलने की दिक्कत हो जाती है कि उसमें लेट हो जाता है, गर्मियों में बहुत जल्दी ये ग्रो हो जाता है। और भिंडी जब भी लगाएं तो एक दो बीज ना लगाएं, भिंडी आप ज़्यादा से ज़्यादा पौधे भिंडी के लगाएं ताकि जो हार्वेस्टिंग है वो अच्छी मिल जाए। ये देखिए, ये मैंने कंटेनर है, कंटेनर में मैं लगा दे रही हूँ बीज और इसमें मैं बहुत सारे सीड्स जो है वो लगा दूँगी। थोड़ा थोड़ा बीच में गैप रखूँगी। और रही बात मिट्टी की कि इसकी मिट्टी जो है वो कैसी होनी चाहिए, तो ये जब मैंने कंटेनर भरा था तो गमला कैसे भरते हैं ये भी वीडियो मैंने शेयर किया हुआ है। आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो जाके आप देख सकते हैं। इसके नीचे जो है वो मैंने किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट भरा है पूरा, और ऊपर जो है इसकी एक परत जो है वो मिट्टी की मैंने डाल दी है। वो जो मैंने वेस्ट डाला है वो थोड़ा अभी बैठेगा, तो देखते हैं ऊपर से मैं फिर और खाद मिट्टी डाल दूँगी अगर बैठ गया तो। जो मैंने किचन वेस्ट डाला है वो हाफ डिकम्पोज तो हो ही गया था, तो अभी मुझे नहीं लगता कि ये मिट्टी जो है वो नीचे बैठेगी। और एक बात ज़रूर याद रखें कि जब भी आप कोई किचन वेस्ट या गार्डन वेस्ट डालें तो उसमें नीम खली या कोई फंगीसाइड पाउडर जो है वो ज़रूर मिलाएँ। अगर ये सब कुछ नहीं है तो आप हल्दी का छिड़काव भी कर सकते हैं। और ये देखिए अभी कुछ दिनों के बाद का रिजल्ट, ये भिंडी मेरी ग्रो हो गई है। देखिए ये बैठ गई है मिट्टी, थोड़ी थोड़ी ही बैठी है। तो आज मैं ऊपर की मिट्टी थोड़ी सी ढीली करके इसमें गोबर की खाद और मिट्टी मिला के तो इसमें मैं लगा दूँगी, डाल दूँगी। थोड़ा ये भिंडी के पौधे जो हैं इस टाइम बहुत नाजुक होते हैं, छोटे-छोटे पौधे, तो इनको सपोर्ट देना भी बहुत ज़रूरी है। तो मिट्टी डालने से क्या होगा कि एक तो इनको सपोर्ट भी मिल जाएगी और जो गोबर की खाद मिलाई है उससे पौधे जो हैं वो हेल्दी होंगे और अच्छी ग्रोथ लेंगे। ये देखिए ऐसे करके सभी के सभी पौधों में मैं ये डाल दूँगी। ये एक हफ्ते का रिजल्ट है, आप देख ही रहे हैं इसमें दो दो पत्तियाँ आ गई हैं। अभी खाद देने के बाद आप 10-15 दिन के बाद आप देखिएगा ये रिजल्ट कि इतनी जल्दी इसकी ग्रोथ होगी, इतने अच्छे ये पौधे सभी हो जाएंगे। इस टाइम मैंने खाद जो है वो कम मिलाई है, तो अगली बार जब पौधे थोड़े बड़े-बड़े हो जाएंगे तो उसमें मैं गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट वो खाद मैं इसमें दे दूँगी। आप भी ऐसा ही कीजिए, जब थोड़े बड़े-बड़े पौधे हो जाएं, 40-45 दिन के पौधे जब हो जाएं तो तब इसमें फ्रूटिंग आना जो है वो शुरू हो जाती है। 50 से 60 दिन के बीच जो है वो भिंडी जो है आपको तोड़ने को मिलने लगेगी। और उसके बाद फिर 2-3 महीने जो है वो आपको लगातार हार्वेस्टिंग मिलेगी। हर तीसरे दिन भिंडी की जो हार्वेस्टिंग है वो मिल जाती है। हर तीसरे दिन भिंडी तोड़ने को हो जाती है, सब्ज़ी निकल आती है। देखिए आप देख रहे हैं कितनी अच्छी एक एक पौधे में चार चार पाँच पाँच भिंडी जो है वो आ रही है। तो जब भी आप सीड्स भी जब ग्रो करें तो अच्छी क्वालिटी का ही सीड्स लें। भिंडी लगाने का तरीका आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना मेरे चैनल को। अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। मिलते हैं अगली नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक हैप्पी गार्डनिंग।